Hello friends, welcome to my channel top personalities. क्या मौत के बाद भी कोई सीमा की निगहबानी कर सकता है? क्या मौत के बाद भी कोई आपकी सुरक्षा के लिए खड़ा रह सकता है? ये प्रश्न सुनने में भले ही अजीब लगे, लेकिन इन प्रश्नों के पीछे छिपा है एक ऐसा रहस्य जिसे कम ही लोग जानते हैं। मौत के पचास साल बाद भी सिपाही harbhajan singh सिक्किम की सीमा पर हमारे देश की सुरक्षा कर रहे हैं। यही कारण है कि आज भी भारतीय सेना उनके मंदिर का रख रखाव करती है और उनके मंदिर में पूजा पाठ की जिम्मेदारी भी सेना की ही जिम्मे है। कई लोगों का कहना है कि पंजाब रेजिमेंट के जवान harbhajan singh की आत्मा पिछले पचास सालों से लगातार देश के सीमा की रक्षा कर रही है। baba harbhajan singh mandir के बारे में वहां तैनात सैनिकों का कहना है कि उनकी आत्मा चीन की तरफ से आने वाले किसी भी खतरे को पहले ही बता देती है। इसके अलावा अगर भारतीय सैनिकों को चीन के सैनिकों का कोई भी मूवमेंट संदेहास्पद लगता है या पसंद नहीं आता तो वो भारत के सैनिकों को पहले ही बता देते हैं। आप चाहे भरोसा करें या नहीं करें, चीनी सैनिकों को भी baba harbhajan singh पर पूरा यकीन है। इसलिए भारत और चीन के बीच होने वाली हर फ्लैग मीटिंग में baba harbhajan singh के नाम की खाली कुर्सी लगाई जाती है ताकि वो मीटिंग अटेंड कर सकें। आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं harbhajan singh की। कौन थे ये, कैसे इनका जुड़ाव हुआ सेना से। अब बात करते हैं कि harbhajan singh कौन थे, इनका क्या बैकग्राउंड था। harbhajan singh का जन्म 30 अगस्त 1946 को गुजरांवाला में हुआ था, जो कि वर्तमान में पाकिस्तान में है। harbhajan singh साल 1966 में 24वीं पंजाब रेजिमेंट में बतौर जवान भर्ती हुए थे। harbhajan singh सेना को अपनी सेवाएं केवल दो साल ही दे पाए और साल 1968 में सिक्किम में तैनाती के दौरान एक हादसे में वो मारे गए। उनकी शहादत के बारे में सेना के जवानों ने बताया है कि एक दिन जब वो खच्चर पर बैठकर नदी पार कर रहे थे, तभी खच्चर सहित harbhajan नदी में बह गए और नदी में बहकर उनका शव काफ़ी आगे निकल गया। ऐसा कहा जाता है कि दो दिन की गहन तलाशी के बावजूद भी जब उनका शव नहीं मिला, तब उन्होंने खुद ही अपने एक साथी सैनिक के सपने में आकर अपने शव वाली जगह बताई। सुबह उस सैनिक ने अपने साथियों को harbhajan वाले सपने के बारे में बताया और जब सैनिक सपने में बताई जगह पर पहुंचे तो वहां harbhajan का शव पड़ा हुआ था। बाद में पूरे राजकीय सम्मान के साथ harbhajan का अंतिम संस्कार कर दिया गया। harbhajan singh के इस चमत्कार के बाद साथी सैनिकों ने उनके बंकर को एक मंदिर का रूप दे दिया। हालांकि बाद में सेना की ओर से उनके लिए एक भव्य मंदिर का निर्माण किया गया, जो कि baba harbhajan singh mandir के नाम से जाना जाता है।
यह मंदिर गंगटोक में जलेपला दर्रे और नाथुला दर्रे के बीच तेरह हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित है। पुराना बंकर वाला मंदिर इससे भी एक हज़ार फीट ज़्यादा ऊंचाई पर है। baba harbhajan के बारे में वहां तैनात सैनिकों का कहना है कि वो अपनी मृत्यु के बाद भी लगातार अपनी ड्यूटी दे रहे हैं। इनके लिए बाकायदा उन्हें तनख्वाह भी दी जाती है और सेना में उनकी एक रैंक भी है। यही नहीं, कुछ साल पहले तक उन्हें दो महीने की छुट्टी पर पंजाब में उनके गांव भी भेजा जाता था। इसके लिए ट्रेन में उनकी सीट रिजर्व की जाती थी और तीन सैनिकों के साथ उनका सारा सामान गांव भेजा जाता था और फिर दो महीने पूरे होने के बाद वापस सिक्किम लाया जाता था। वहीं कुछ लोगों के द्वारा जब इस पर आपत्ति दर्ज की गई तो सेना ने बाबा को छुट्टी पर भेजना बंद कर दिया। अब baba harbhajan singh साल के बारह महीने अपनी ड्यूटी पर रहते हैं। मंदिर में बाबा का एक कमरा भी है जिसमें प्रतिदिन सफाई करके बिस्तर लगाए जाते हैं। कमरे में बाबा की सेना की वर्दी और जूते रखे जाते हैं। लोगों का कहना है कि रोज़ सफाई करने के बावजूद उनके जूतों में कीचड़ और चद्दर पर सलवटें पाई जाती हैं। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए खुश रहें। Thanks to all, thanks for watching, bye, take care.